रविदी जी बात करें यहां से अगर गवार कॉंपलेक्स की तो गवार गम और गवार सीड में हमने पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से एक नर्मी के साथ कारूबार देखा है गवार गम में आज भी नर्मी के साथ कारूबार जारी है हाला कि कुछ कीमते हलकी सी सुधरती नजर आई है और गवार सीर की बात करें तो गवार सीर में 6100 के बाद आज 6200 का लेवल देखने को मिला है आपको क्या लगता है क्या गवार में वॉलेटिलिटी जादा है या स्पेकुलेशन की वज़ा से इतना देखने को मिल रहे है क्योंकि fundamentals तुम देख रहे हैं कि production थोड़ा कम ही है और industrial demand भी इतनी जादा नहीं है कि जो कीमते हैं इतनी उपर जाएं आपको क्या लगता है गवार में क्या आगे जाके भी volatility देखने को मिलती रहेगी देखिए इसमें जादा volatility का reason ये भी है कि crude prices जो है ये काफी past move कर रहे हैं राफी जादा volatility जो है वो देखने को मिली है रिसें ले रिसेंट में और वो जो है वो गवार कंप्लेक्स में reflect कर रहे हैं overall fundamentals जो है वो मिग्ज है और इसी विज़े से हम देख रहे हैं कि जो इन्वेसर्स हैं वो lack of clarity की विज़े से आमे इस समय गवार कंप्लेक्स में ज़्यादा volatility देखने को मिली है जैसे जैसे वो clarity बंती चाहिए prices जो है वो उसी तरीके से मूब करें तो अभी के लिए यहां से गवार कंप्लेक्स में छोटी करेक्शन जरूर बंती भी देख रही है परदर गवार सीट जो है यह 6,000 तक के लेवल डाउनसाइड में टेस्स कर सकता है वह गवार गम की बात करें तो गवार गम में भी सेलिंग बंती भी देख रही है 10-800 तक के लेवल इसमें भी देखने को मिल सकता है जी